नमस्कार, मेरा नाम है लव सिंह, आप देख रहे हैं INDIAN horses और आज की इस वीडियो में हम आपको सवार गोलू की तैयारी दिखाने जा रहे हैं, जो बाहर की चेतक प्रतियोगिताओं में तो अपने नाम का डंका बजाकर अपने घोड़े के साथ लौटे हुए हैं। उत्साह काफी ज्यादा होगा, पर इस बार malihabad की चेतक प्रतियोगिता में एक बार फिर से अपना प्रदर्शन काफी अलग तरीके से दिखाना है। लंबी रेसों में और गोल रेसों में काफी बड़ा अंतर होता है। और नया दूसरा घोड़ा है जो यहाँ पर इसी घोड़े से इन्होंने फाइट की थी पिछले वर्ष, तीसरा स्थान इनको मिला था। नान बच्चा पांडे गोंडा का ये घोड़ा है और घुड़सवारी सवार गोलू के हाथों आप देख रहे हैं। घोड़े में रफ्तार की कमी नहीं है। गोलू सवार अपने घोड़े से कितनी पकड़ बना पाते हैं और कितना कायम रख सकते हैं इस फील्ड पर अपने घोड़े घोड़े को, वो चीजें अहम मायने रखती हैं इनकी तैयारी में। देखना यह है कि जहां पर ये रेस जितने चक्करों की होगी उतने चक्करों पर अगर लगातार घोड़ा बना रहता है तो फिर ये घोड़ा कंफर्म है कि लड़ाई में लड़ेगा और एक बेहतरीन प्रदर्शन करके दिखाने की उम्मीद है, जा, जैसा कि मैंने बाकी घोड़ों के बारे में भी आपको बताया है। लड़ाई आसान नहीं है, चाहे बातें छोटे घोड़ों की हो या चाहे बड़े घोड़ों की हो, दोनों ही दोनों ही टाइपों की रेसों में काफी टक्कर है। अब देखना यह है कि इसमें जीतता कौन है, पिछड़ता कौन है, किसकी तैयारी यहाँ पर थोड़ी सी अधूरी रह जाती है और कौन अपनी तैयारी को यहाँ जीत कर पूरी मनवा लेता है जनता के बीच में। नियम सख्त हैं, आप नियम और कायदे कानून में चलेंगे तो यहाँ पर जीत आपको जरूर मिलेगी। अब सवार गोलू की आप तैयारी देख रहे हैं। घोड़ा आपका जो सवार गोलू यहाँ पर लेकर उतरने वाले हैं, उनके लिए कितना बेहतरीन प्रदर्शन और तालमेल के साथ मिला जुला कर रखते हैं, ये चीजें हम आपको जो तैयारी की चीजें हैं वो आपको हम यहाँ पर दिखा रहे हैं। आप भी हमें लिख सकते हैं कि गोंडा जिले का ये घोड़ा आपको कितना तैयार दिखता है सवार गोलू के हाथों में और क्या उम्मीदें हैं, और malihabad की चेतक प्रतियोगिता से जीत कर आगे कौन आता है, किस घोड़े पर आपका विश्वास है। हो सकता है यहाँ पर कोई नया सितारा उभर कर आए या जो जीतते आ रहे हैं वो जीत जाएं, या किसी का ऐसा प्रदर्शन हो कि उन लड़ाई की भीड़ों में वो खुद आगे निकल जाए। रेस का खेल है, बाजी कब किसके हाथों में जाती है कोई ठीक नहीं है। खेल किनका चक्रों के समाप्ति के बाद बनते जाता है। हमने कई बार देखा है कि आगे चलने वाले पिछड़ जाते हैं, जो पीछे रहते हैं वो आगे निकल जाते हैं। और ये भी देखा है कि कुछ आगे निकलने वाले इतने आगे निकल जाते हैं कि फिर पीछे वाले को पकड़ पाना मुश्किल हो जाता है। थोड़ी सी दूरी पांच और दस मीटर की भी कवर नहीं हो पाती है और कभी-कभी ये दूरियां कम पड़ जाती हैं। तो देख।